Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Social School. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, क्लास टेंथ Geography का last chapter, lifelines of national economy. Economics पढ़ रहे हैं, Geography, Geography पढ़ रहे हैं, ठीक है, Geography पढ़ रहे हैं, लेकिन वहां पे हम इकोनॉमी की बात करेंगे। क्यों? क्योंकि आप हमारा जो देश देख रहे हैं, हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था देख रहे हैं, उसे जोड़े किसने रखा है, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन ने, कम्युनिकेशन ने। तो वो ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, ट्रेड जो है ना, जो देश में हर चीज को जोड़े रखे हैं, हम इस चैप्टर में उन्हीं सभी चीजों के बारे में पढ़ने वाले हैं। मैंने आपको अपने पत्ते खोल के दिखा दिए हैं, मतलब मैंने आपको रिवील कर दिया कि आखिरकार थीम क्या है इस चैप्टर की। अब जरा हम कहानी से समेटते हैं सारी चीजों को। देखिए, पहला वीडियो है, इंट्रोडक्टरी वीडियो लेक्चर है, इसमें मैं आपको चैप्टर की थीम बताने वाला हूं कि हम कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं और चैप्टर की थीम क्या है। फाइन, तो इस पे कोई मेजर क्वेश्चन अगर बनता है तो वो चीज भी बता दूंगा। साथ ही साथ आपको एक बेसिक ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग समझ में आ जाएगी कि चैप्टर आखिर किस दिशा में जाएगा और हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं चैप्टर में, ये सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। इस चैप्टर के नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल से, तो please do join the Telegram channel, link description में मिल जाएगी, वहां से आसानी से नोट्स वगैरह डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ अगली इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि आप Unacademy ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, क्योंकि लाइव डाउट सॉल्विंग क्लासेस होती है, स्पेशल क्लास होती है, स्पेशल क्लास में हम इंटरैक्ट कर पाते हैं वन टू वन, जो कि एब्सोल्युटली फ्री होती है। उसके बाद में बहुत सारे क्विज होते हैं, स्कॉलरशिप एग्जाम्स होते हैं, लीडर बोर्ड पे आप अपनी पोजीशन को देख सकते हैं। तो इन मल्टीपल फीचर्स को एक्सप्लोर करना है, Unacademy ऐप डाउनलोड कीजिए, DIGRAJ सिंपल, इस पासकोड की मदद से आप क्या कर सकते हैं, ऐप पे ये सारे features free of cost explore कर सकते हैं। तो please do download the Unacademy app. अब अगर हम आगे बढ़े तो इस चैप्टर में क्या है, देखिए एक सिंपल सी चीज है कि हमें जीवन के लिए, हमें जीवन यापन के लिए, जिंदा रहने के लिए क्या है, बहुत सारी चीजों की जरूरत पड़ती है, ठीक है, बहुत सारी चीजों की जरूरत पड़ती है। और अब वो क्या होता है कि प्यासा कुएं के पास खुद जाता है। आप बोलोगे सर ये एग्जाम्पल कहां से सीख के आ गए, हर चैप्टर में बता रहे हैं। तो कुल मिला के ये है कि आप रिसोर्सेज तक खुद पहुंचते हैं, ठीक है, या तो रिसोर्सेज आप तक आते हैं, दोनों ही टू वे रिलेशन होता है। अब ये आते कैसे हैं, उड़ के थोड़ी ना आएंगे, ये कहीं ना कहीं आप जिस देखेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू आ रहे हैं, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन भी क्या हो सकता है, हो सकता है वो बाय एयर आया हो, कुछ इंपॉर्टेंट चीज हो, ठीक है, बाय लैंड, वाटरवेज, अलग अलग तरीके होते हैं। तो कुल मिला के आप यहां देखेंगे तो चीजें जो है ना, जो भी आप प्रोडक्ट की बात कर लो या फिर किसी सर्विस की बात कर लो, तो वो सप्लाई लोकेशन से डिमांड लोकेशन तक मूव करती है, ठीक है। और मूवमेंट जरूरी है, उसके बिना जीवन चल नहीं पाएगा, उसके बिना इकोनॉमी चल नहीं पाएगी। समझ में आई मेरी बात? तो जैसे क्या हो रहा है कि कुछ सप्लाई लोकेशन होती है। एक एग्जांपल सिंपल लें कि दिवाली का समय था, ठीक है, पापा जी को क्या करवाना था, बच्चों को, मम्मी को, सबको शॉपिंग करवाना थी। अब उन्हें शॉपिंग करवाना है तो उन्हें क्या करना पड़ेगा, अपने घर से भी बाहर निकल के जाना पड़ेगा शॉपिंग मॉल तक, या फिर जिस भी बाजार से उन्हें सामान खरीदना है, ठीक है। अब जहां पे सामान खरीदने जाएंगे वहां सामान उड़ के नहीं आएगा, अगेन वही वाली बात, तो वहां सामान इंडस्ट्रीज से कहां पहुंचेगा, उस लोकेशन तक, उस शॉप तक, उस शॉपिंग मॉल तक पहुंचेगा, ठीक है। तो अब क्या देख रहे हैं कि चीजों का मूवमेंट बहुत ज्यादा जरूरी है। स्पेसिफिकली अगर आप इसको टर्म्स में डिफाइन करेंगे तो क्या है कि इंडस्ट्री जो एक सप्लाई लोकेशन है which is going to supply the products, ठीक है, which is going to supply the products which are being demanded by us, ठीक है, हम जिस चीज की चाह कर रहे हैं वो सामान, ठीक है, डिमांड लोकेशन तक, डिमांड लोकेशन किसकी होगी, कंज्यूमर की होगी, डिमांड लोकेशन तक पहुँचना जरूरी है, ठीक है, तभी उसका कंजम्पशन हो पाएगा। अब पहुंचेगा कैसे, तो वही उड़ के नहीं जाएगा। वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इस ट्रांसपोर्टेशन को कौन कराएगा, सर ड्राइवर करवाएगा। अरे ड्राइवर तो करवाएगा, लेकिन ड्राइवर ऐसा थोड़ी है कि बस अपनी मर्जी से सामान भर के ले जाएगा कि चलो वहाँ छोड़ के जाता हूँ। किसी ना किसी ट्रेडर ने इंडस्ट्रीज से बुला के अपने शॉपिंग मॉल में बुलाया होगा, वो वहाँ से फिर सामान को दूसरे को बेचेगा। तो इस तरह से मल्टीपल एजेंट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। और सिंपल अगर इसको एक सीधे रास्ते में अगर हम समझाएँ तो वो क्या है कि things are required to be moved from supply location to the demand location, and in this process transportation plays a very important role, ठीक है। Now coming back to the title of the chapter, lifelines of national economy. क्या समझ में आया आपको कि इकोनॉमी में जो भी एक्टिविटीज हो रही है ना, उन एक्टिविटीज को किसी ना किसी तरह से कोई ना कोई कनेक्ट करवा रहा है, जैसे ट्रांसपोर्टेशन कनेक्ट करवा रहा है। तो ट्रांसपोर्टेशन क्या हो गया, एक लाइफलाइन की तरह हो गया हमारी national economy में। समझ में आई मेरी बात, ठीक है। तो therefore the pace of development, development depends upon the production of goods and services as well as their movement over the space. तो अगर हम डेवलपमेंट को जो इतना आप समझते आए, देखो मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि क्लास टेंथ में अगर आपने ईमानदारी से sst पढ़ी ना तो आपने बहुत सारे डायमेंशन समझे, ठीक है। क्या समझे, जैसे आपने इकोनॉमिक्स में डेवलपमेंट वगैरह वाले चैप्टर पढ़े थे, तो अब डेवलपमेंट आप वहाँ इतना सीख गए थे कि development is not just, uh, earning a lot of money, पैसे से डेवलपमेंट नहीं आता है। आप मल्टीपल, मल्टीपल गोल्स को देखते हैं ना, डेवलपमेंट एंड अदर गोल्स वाला टॉपिक पढ़ा था, ध्यान हो टर्म वन में अगर पढ़ा था तो, ठीक। तो वैसे अगर आप देखेंगे तो डेवलपमेंट को भी सिर्फ प्रोडक्शन से नहीं जोड़ सकते हो आप। मान लो सप्लाई लोकेशन पे आपने क्या कर दिया, पहाड़ बना दिया, माउंट एवरेस्ट से भी ज्यादा आपने प्रोडक्शन करके रख दिया सामान का, लेकिन अगर वो क्या हो रहा है, डिमांड लोकेशन तक पहुँच नहीं पा रहा, वहाँ रखे रखे उसमें जंग लग गई, सामान सड़ गया, सब कुछ हो गया, तो वो किसी काम का नहीं रह जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, ठीक है, मतलब हर चैप्टर में चैप्टर के अकॉर्डिंगली क्या होता है, चीजों को समझाया जाता है। तो जैसे अगर आप lifelines of national economy की बात करेंगे तो pace of development depends upon the production and goods and services. तो गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होना, जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में आप पढ़ के आए हो, कनेक्ट करो, कनेक्ट करके चलोगे तभी मजा आए पढ़ाई का, ठीक है। तो जो आपने मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में पढ़ा कि प्रोडक्शन तो जरूरी है देश में, लेकिन उसी के साथ साथ क्या होना चाहिए, as well as their movement over the space, ठीक है। ओवर द स्पेस मतलब वो सप्लाई लोकेशन डिमांड लोकेशन तक जब पहुंचाएगी, मतलब सप्लाई लोकेशन से डिमांड लोकेशन तक जब सामान पहुंचेगा तब सही मायनों में डेवलपमेंट होगा, क्योंकि इंडस्ट्रीज ने बना बना के रख दिया, उससे उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। वो जो बनाया है वो बिकना भी चाहिए। दुकान खोल लिया आपने, सामान भर लिया करोड़ों का, लेकिन कमा रहे चिल्लर, तो वो किसी काम की है क्या? नहीं है। तो इस तरह से क्या है कि पेस ऑफ डेवलपमेंट जो है, तो जितना प्रोडक्शन पे डिपेंडेंट है, जितना हम पढ़ के आए हैं कि manufacturing industries consider as the backbone of economy, तो उसी के साथ साथ क्या है कि जो मैन्युफैक्चर्ड गुड्स है ना, उनका मूवमेंट भी जरूरी है। तो यहां पे वही बताया गया है कि movement over the space is also one of the important, one of the crucial factor to be considered before considering development. मुस्कुरा दो अब जरा, समझ में आई यहां तक कहानी? ठीक है, तो ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताया कि क्यों Lifelines of national economy में आप ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन को पढ़ोगे, क्योंकि ये क्या कर रही है, उस मूवमेंट को फैसिलिटेट करवा रही है जिससे अल्टीमेटली आपकी इकोनॉमी ग्रो करती है। तो the movement of goods and services can be over three important domains of our earth. अब मूवमेंट भी है ना, तो मूवमेंट क्या है, जैसे आप दिल्ली जाना है उड़ के जा सकते हो, पैसा ज्यादा है तो ठीक है। फिर क्या है, बाय ट्रेन जा सकते हो अगर कम समय में पहुंचना है तो। फिर नहीं तो क्या है, बढ़िया बस में घूमते फिरते इधर चाय के लिए रुका, स्टॉप हुआ, ठीक है, उधर नमकीन खाया, पोहा खाया। पोहा समझते हो, ठीक है, मध्य प्रदेश में पोहा बहुत प्रचलित है। तो अब जैसे यहां पे अगर आप देखेंगे तो जो मैं आपको बता रहा था कि मूवमेंट जो होता है ना किसी भी गुड्स का, सर्विसेज का, वो अर्थ में तीन डोमेन्स के उसमें हो सकता है, ठीक है। तीन डोमेन्स कौन कौन से हैं? Land transportation, water transportation, air transportation. Land, water, air, ये तीनों अलग अलग डोमेन है। जमीन के रास्ते, ठीक है, पानी के रास्ते और हवा के रास्ते मूवमेंट होता है गुड्स का, सर्विसेज का, पीपल का, हर चीज का। और इससे वो जो हम बात कर रहे हैं कनेक्टिविटी की, वो डेवलप होती है, ठीक है। अब अगर आप यहां भी समझोगे तो ये चार्ट आपकी बुक ही का है, यहां आंखें मत फोड़ना अगर दिख नहीं रहा है तो मैंने बस रेफरेंस के लिए लगाया है, अपनी बुक में खोल के देख सकते हो। क्या है कि लैंड ट्रांसपोर्टेशन पर अगर जैसे देखेंगे हम तो रोडवेज, रेलवेज, पाइपलाइन। पाइपलाइन में कौन जाता है सर, हम तो कभी गए नहीं है, ठीक है। आएगा समय, एक समय जब जैसे आप जिससे देखोगे ना तो आ, क्या बोल सकते हैं कि आप पाइपलाइन में भी ट्रैवल करोगे, देखना। अब क्या हो रहा है यहाँ पे अगर जो हम पढ़े अभी तो जो मैं आपको हाइपर लूप वगैरह की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, या जो मैं आपको बता रहा हूँ कि लैंड जो है तो लैंड ट्रांसपोर्टेशन में रोडवेज, रोड के रास्ते भी जा रहे हो, रेलवेज भी लैंड ट्रांसपोर्टेशन का पार्ट है, पाइपलाइंस भी। तो ये हम पढ़ेंगे आ, आगे सारी चीजों। तो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में जो अलग अलग डोमेन्स है तो उसमें लैंड ट्रांसपोर्टेशन हो सकता है। वाटर ट्रांसपोर्टेशन की अगर बात करते तो इनलैंड होता है और ओवरसीज होता है। इनलैंड मतलब क्या है कि नदी नदी घूम रहे, नदी नाले नदी नाले, देश के अंदर ही अंदर जो नदियां हैं उन पे ट्रांसपोर्टेशन होता है, उन पे भी, जैसे नेशनल वाटरवेज 1 2 3 4 5 6, ठीक है, वो पढ़ेंगे उनके बारे में सब हम। तो इनलैंड वाटरवेज होते हैं और ओवरसीज होते हैं। ओवरसीज क्या है, तो ओवरसीज मतलब क्या है, बाय ओवरसीज जो है तो ओवरसीज में सामान मतलब इंसान कम जाते हैं, सामान ज्यादा जाता है। मर्चेंट नेवी ध्यान आया, तो क्या है कि पूरा अफ्रीका से सामान भर के ले जा रहे हैं कहां, यूरोप, या फिर यूरोप से अफ्रीका आ रहा है, तो वो बाय, बाय सी रूट आता है ना ओवरसीज। तो ओवरसीज ट्रांसपोर्टेशन, वाटर ट्रांसपोर्टेशन के दो सब क्लासिफिकेशन हो गए, इनलैंड और ओवरसीज। वैसे ही एयरवेज की बात करो तो एयरवेज में भी वो डोमेस्टिक एयरवेज कंट्री के अंदर ही अंदर घूम रहे हैं, दिल्ली से मुंबई, मुंबई से बैंगलोर, बैंगलोर से चेन्नई, चेन्नई से कोलकाता, वो क्या है, डोमेस्टिक फ्लाइट्स है, ठीक है। फिर क्या है, इंटरनेशनल एयरवेज में क्या है कि यहाँ से सीधे लंदन, तो वो क्या हो गया, इंटरनेशनल एयरवेज हो गया, डोमेस्टिक एयरवेज, इंटरनेशनल एयरवेज। अब डोमेस्टिक एयरवेज में भी क्या होता है, प्राइवेट एयरलाइंस होती है, पब्लिक अंडरटेकिंग होती है। पब्लिक अंडरटेकिंग मतलब कि कुछ एयरलाइन जो गवर्नमेंट ने संभाल के रखी है और कुछ एयरलाइन जो प्राइवेट एयरलाइंस है, एयर इंडिगो, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की अगर हम बात करें तो जो हमने देखा कि मूवमेंट जो है ना गुड्स का, तो movement of goods and services can be over three important domains of our earth, land, water और एयर ट्रांसपोर्टेशन। ये तीन इंपॉर्टेंट डोमेन्स पे हमारा आपको क्या देखने को मिलता है, मूवमेंट ऑफ गुड्स देखने को मिलता है, ठीक है। अब अगर हम बात करें और मतलब बेसिक चीजें क्लियर हो गई आपको, क्यों lifelines of national economy में हम ट्रांसपोर्टेशन को पढ़ रहे हैं, क्योंकि प्रोडक्शन से सिर्फ इकोनॉमी ग्रो नहीं कर जाएगी, डेवलपमेंट नहीं हो जाएगा, उसका क्या होना चाहिए, टाइमली मूवमेंट भी होना चाहिए। तीन अलग-अलग डोमेन पे मूवमेंट हो जाता है। अब इनिशियली जैसे अगर आप देखोगे तो इकोनॉमी उतनी डेवलप क्यों नहीं थी, क्योंकि इनिशियली जो ट्रेड था, ट्रांसपोर्ट था। अब ट्रांसपोर्ट में भी ऐसा थोड़ी ना बस लोगों को बैठा बैठा के घुमा रहे हैं तो डेवलपमेंट हो जाएगा, ट्रेड का ट्रांसपोर्टेशन होना चाहिए, मतलब good should be traded. Traders जो है उन्होंने वही क्या किया, सप्लाई लोकेशन से डिमांड लोकेशन तक क्या पहुंचाया, कपड़े पहुंचाए। वो कपड़े जो है वो क्या हो रहा है, एक ट्रेडर पहुँचा रहा है, ट्रेड कर रहा है। तो इनिशियली ये जो ट्रेड था, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रेड और ट्रांसपोर्टेशन दोनों जुड़े हुए हैं, टीटी, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आप देखोगे तो इनिशियली जो ट्रेड और ट्रांसपोर्टेशन था ना, this was restricted to limited space. पहले ट्रेड और ट्रांसपोर्टेशन बहुत बड़े लेवल पे नहीं होता था, ठीक है, वर्ल्ड आपस में जुड़ा हुआ नहीं था। ग्लोबलाइजेशन पढ़ के आए हो आप इकोनॉमिक्स में, फिर कनेक्ट करो। अगर आपने, ठीक है, ये टेंथ खत्म ही होने वाली है आपकी, लेकिन अगर आपने ये नहीं सीखा कि इंटरलिंकिंग कैसे की जाती है सब्जेक्ट्स की, तो ठीक है, सत्यानाश वाली बात है यहाँ पे। तो इसके लिए क्या है कि चीजों को कनेक्ट करा करो, आप फिजिक्स से जोड़ना चाह रहे हो फिजिक्स से जोड़ दो, लेकिन जो आप पढ़ रहे हो ना अलग-अलग सब्जेक्ट्स को आपस में कनेक्ट करा करो। क्लियर हुआ? तो अब जैसे यहाँ हम देखें तो मैं क्या बता रहा कि इनिशियली जो है ट्रेड और ट्रांसपोर्ट जो था, it was restricted to limited space, एक जगह तक चीजें सीमित रह जाती थी शुरुआती दौर में। क्यों? क्योंकि उस समय पे आप जैसे देखेंगे तो डेवलपमेंट जो था साइंस और टेक्नोलॉजी में उतना ज्यादा नहीं था। लोग बैलगाड़ी से चलते थे, पूरा जीवन निकल जाता बैलगाड़ी से अमेरिका पहुँचते पहुँचते, ठीक है, पूरा जीवन निकल जाता। बैलगाड़ी में बैठे हो कभी तो पूरा जीवन निकल जाता अमेरिका पहुँचते पहुँचते, बैल डूब जाते, गाड़ी डूब जाती, बीच में समुद्र आ जाता, पैसिफिक ओशियन और अटलांटिक ओशियन बड़े बड़े, ठीक। तो उसके चलते क्या है, उसके चलते जैसे अगर हम बात करें तो पहले क्या है, ट्रेड और ट्रांसपोर्ट जो था वो लिमिटेड स्पेस तक ही सीमित था, बहुत सारे मल्टीपल बैरियर्स थे, इंटरनेट उतना डेवलप था नहीं, ठीक है, तो कम्युनिकेशन नहीं हो पाता था, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन भी उतने डेवलप्ड नहीं थे। लेकिन, लेकिन क्या होता है, लेकिन जैसे जैसे डेवलपमेंट हुआ साइंस और टेक्नोलॉजी में, तो this expanded the trade and transport. Trade और ट्रांसपोर्ट जो है बहुत तेजी से एक्सपेंड हुआ।
आज जो प्रोडक्ट कहीं उधर आर्टिक पोल पे बन रहा होगा वो आपको कहां मिल जाएगा, ट्रॉपिकल एरियाज में भी मिल जाएगा। तो इस तरह से क्या है, ट्रेड के कारण, ट्रांसपोर्टेशन के कारण आप 24 घंटे में देश में विश्व के किसी भी हिस्से को टच कर सकते हो। मात्र 24 आवर्स में आप विश्व के किसी भी हिस्से को टच कर सकते हो। तो इस तरह से क्या है, with the development in science and technology trade and transport expanded, ठीक है। अब कुछ लोग देखो कितना सही इस्तेमाल कर रहे हैं with the development of science and technology, ठीक है। तो बड़े तेजस्वी लोग हैं हमारे देशों में, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, साइंस और डेवलप साइंस एंड टेक्नोलॉजी में जैसा जैसा डेवलपमेंट हुआ, ट्रेड और ट्रांसपोर्टेशन में भी वैसा वैसा डेवलपमेंट होता गया, ठीक है। तो ट्रांसपोर्ट की बात करें और कम्युनिकेशन की बात करें, ट्रांसपोर्ट में क्या जाएगा, जैसे रेलवेज, वाटरवेज वगैरह सारी चीजें डेवलप हुई। कम्युनिकेशन में जैसे रेडियो, इंटरनेट वगैरह। अब देखो ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन भी एक दूसरे से अलग अलग नहीं है, इनफैक्ट इन दोनों ने एक दूसरे को फैसिलिटेट किया है। ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम डेवलप हुआ है ना, जैसे रेलवेज डेवलप हुई है, अब उस रेलवेज को जब आपने कम्युनिकेशन के साथ जोड़ दिया, इंटरनेट की मदद से आपको यह पता चल जाता है कि आपकी ट्रेन लेट चल रही है, कब आने वाली है या फिर आज कैंसिल हो गई है। तो उसने क्या किया, उसने इस उसने मूवमेंट ऑफ कह सकते हैं गुड्स को और फैसिलिटेट किया है ना। तो ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन, इन दोनों चीजों का एक साथ जब डेवलपमेंट हुआ है, communication also played a very important role, therefore we are studying that communication is also the lifeline of national economy.
समझ में आया ना? कम्युनिकेशन भी लाइफलाइन किस तरह से है कि कम्युनिकेशन भी चीजों को फैसिलिटेट कर रहा है। अब आप फोन पे ये पता कर सकते हैं क्या कि सामान वहां से निकला कि नहीं निकला, आप ड्राइवर से फोन लगा के पूछ लेते हैं भैया कहां पहुंचे हो, ठीक है, कस्टमर खड़े। तो उस तरह से क्या हो रहा है, उस तरह से ये जो हमारा ट्रांसपोर्टेशन है और कम्युनिकेशन है, दोनों ने मिलके क्या बनाई है, कनेक्टिविटी जो है उसको बहुत ज्यादा बढ़ाई है। समझ में आ रही है चीजें? मैथमेटिकल है बहुत ज्यादा, बहुत मैथ्स का नाम मत लो sir, mathematical in the sense देखो लॉजिकल भी है, मैथमेटिकल भी है, कि आप खुद समझ रहे हो, उसमें ऐसा सच बहुत कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि ट्रांसपोर्ट बढ़ा, कम्युनिकेशन बढ़ा, तो ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन के मदद से क्या हुआ कि कनेक्टिविटी जो है ना वर्ल्ड वाइड वो बढ़ गई। अब जब कनेक्टिविटी बढ़ी तो इससे क्या होगा कि वही जो हम बात कर रहे हैं कि ट्रेड और ट्रांसपोर्ट क्या हो गया, एक्सपैंड हुआ है, तो ह्यूज अमाउंट में ट्रेड हुआ है। तो ह्यूज अमाउंट में जो ट्रेड हुआ, तो जो चीजें पहले लोकल रहती थी ना, जो लोकल रहती थी कि यार मान लो कि इंडिया में कोई सामान प्रोड्यूस हो रहा तो इंडिया के यहीं के लोग खाएंगे पिएंगे मस्त रहेंगे, लेकिन अब वो क्या हो रहा है, अब वो ट्रेड और ट्रांसपोर्टेशन इतना बढ़ गया है कि इसके चलते वो पूरी दुनिया को बांट दिया और हम भूखे रह गए, ठीक है। तो उसके चलते क्या है, आज जो ह्यूज ट्रेड आपको देखने को मिल रहा है, तो चीजें क्या है, लोकल से इंटरनेशनल हो गई है, world is converted into a global village. हम सब आपस में जुड़े हुए हैं, हम सब आपस में जुड़ गए हैं with the advancement in science and technology. और ये जो कहानी है, ये कहानी आपको क्या दर्शाती है कि ये पूरी कहानी जो दर्शाती है, तो अगर कंक्लूजन निकाले, therefore dense and efficient network of transportation and communication is prerequisite for local and national and global trade of today. ठीक है, तो आपको अब यहां पे चीजों को ऐसे कनेक्ट करना होगा कि हमने देखा सबसे पहले कि पेस ऑफ डेवलपमेंट सिर्फ production of goods and services पे डिपेंडेंट नहीं होता है, मूवमेंट ऑफ गुड्स पे भी डिपेंड होता है। ठीक है, अब ये मूवमेंट ऑफ गुड्स जो है ना, तो मूवमेंट ऑफ गुड्स कैसे पॉसिबल है कि with the advancement in development in science, with the advancement in science and technology, ठीक है, this expanded the scope of trade and transport, and now we can say That dense and efficient network अगर है हमारे पास में, ठीक है, डेंस और एफिशिएंट नेटवर्क है किसका, ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन का, ठीक है, तो ये क्या है, मतलब होना चाहिए, ये एक प्री रिक्वेस्टेड कंडीशन है कि, uh, when we will have the dense and efficient network of transportation and communication, our local, national and global trade will flourish. This is the story which we are going to study in this chapter. पूरी स्टोरी इसी पे, इसी के इर्द गिर्द घूम रही है। अब एक क्वेश्चन बनेगा कि how transport trade, uh, uh, transport trade and communication are, uh, connected with each other, ठीक है, how, uh, what are the prerequisite conditions for the, uh, development, for the advancement of global trade today. तो आप उसमें बताएंगे पूरी कहानी की ट्रे-, ट्रांसपोर्ट का, कम्युनिकेशन का जुड़ना कनेक्टिविटी को बढ़ाता है, उससे क्या होगा, ह्यूज ट्रेड होगा, चीजें लोकल से इंटरनेशनल हो जाएगी, ग्लोबल लेवल पर आपको चीजें देखने को मिलेगी। तो ये पूरी कहानी आपको बताना है। अब हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, देखो तो रोडवेज में हम क्या करेंगे, रोडवेज और क्लासिफिकेशन ऑफ रोड्स पढ़ लेंगे पूरा एक साथ, ठीक है, कि रोडवेज क्या है, रोडवेज क्यों अच्छा बेटर मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, तरह तरह के क्वेश्चन बनते हैं इसमें से, वो पूरा पढ़ लेंगे रोडवेज और क्लासिफिकेशन ऑफ रोड्स में। फिर पढ़ेंगे हम रेलवेज, पाइपलाइंस और वाटरवेज के बारे में। तो रेलवेज भी एक मींस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन हो गया, पाइपलाइंस भी। अब जैसे मैंने बताया आपको क्लासिफिकेशन में कि रोडवेज, रेलवेज, पाइपलाइंस मिलकर लैंड ट्रांसपोर्टेशन हो गया, ठीक है, तो पूरा लैंड ट्रांसपोर्टेशन पढ़ लेंगे। फिर ये वाटरवेज पढ़ लेंगे, वाटर, वाटरवेज से जुड़े हुए कुछ इश्यूज हैं, नेशनल वाटरवे वगैरह, उनके बारे में। अब ये पढ़ेंगे मेजर सी पोर्ट्स, तो ये मैप के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि मैप वर्क में आएगा, तो वाटरवेज पढ़ेंगे, एक एक टॉपिक एक एक वीडियो में उस तरह से लेते चलेंगे। मेजर सी पोर्ट्स के बारे में पढ़ेंगे, एयरवेज के बारे में पढ़ेंगे हम, ठीक है, तो land transportation, water transportation, air transportation. फिर क्या है, तो मींस लाइफलाइंस में सिर्फ ये तो ट्रांसपोर्टेशन वाला पार्ट हो गया, ट्रांसपोर्टेशन के बाद में क्या है, कम्युनिकेशन है ना, तो ये कम्युनिकेशन जो है तो ये दूसरी लाइफलाइन हो गया। ट्रेड भी क्या करके रखता है, जोड़ के रखता है। तो मैंने बताया ना कि ट्रेड, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन, तीन चीजें lifelines of national economy में आपको ब्रॉडली पढ़ना है, तीन पिलर्स पे यहां ये ऐसा टिका हुआ है। तो इंटरनेशनल ट्रेड और टूरिज्म एज ए ट्रेड, ये आपकी तीसरी लाइफलाइन होगी, इससे भी समझ लेंगे। बीओपी, बीओटी क्या क्या होता है ये, तो ये सारी चीजें जो है इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। Believe me this is going to be fun, ठीक है, मजेदार चैप्टर है, आखिरी चैप्टर है, एक बार और मोहब्बत से पढ़ लो इसे, मजा आ जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अब हम कब, नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, जिसमें हम roadways as a means of transportation को कंप्लीट करने वाले हैं। क्लियर हुआ? तो I hope you enjoyed the video, आपको एक बेसिक आइडिया मिल गया है, ठीक है। स्टे कनेक्टेड, कीप लर्निंग। अभी के लिए साइन ऑफ करते हैं। Together we can, we will. Thank you, thank you very much.